सुप्रीम कोर्ट में फिलहाल उद्धव बालासाहेब ठाकरे और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के बीच लड़ाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश धनंजय वाई chandrachud की न्याय व्यवस्था को पूरे देश की जनता देख रही है। आइए जानते हैं सुप्रीम कोर्ट के Chief Justice Dhananjaya Y chandrachud के अब तक के सफर के बारे में। justice chandrachud के पिता जस्टिस वाई वाई chandrachud 1978 में देश के 16वें मुख्य न्यायाधीश बने थे। वह लगातार सात साल तक मुख्य न्यायाधीश रहे। उसके बाद उनके बेटे धनंजय यशवंत chandrachud सुप्रीम कोर्ट के छप्पनवें मुख्य न्यायाधीश हैं। यह पहली बार है कि इतने लंबे कार्यकाल तक प्रधान न्यायाधीश के पद पर रहे पिता का बेटा न्यायाधीश बना है। यह पहली बार बड़ा इतिहास रचा है कि इतने लंबे कार्यकाल तक प्रधान न्यायाधीश के पद पर रहे पिता का बेटा न्यायाधीश बना है। अब वास्तव में हम अगर justice chandrachud के पिछले करियर के बारे में बात करने का फैसला करते हैं तो उन्होंने जो निर्णय दिए, उनके मामले सभी प्रसिद्ध मामलों के पीछे के कारण यह एक बहुत लंबा वीडियो होगा, इसलिए आइए उनके अब तक के करियर के बारे में संक्षेप में जानते हैं। न्यायाधीश धनंजय वाई chandrachud का जन्म 11 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था। न्यायाधीश धनंजय वाई chandrachud ने वर्ष 1999 में सेंट स्टीफन कॉलेज में नई दिल्ली से अर्थशास्त्र और गणित विषय के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की। ऑनर्स की सूची में दिल्ली विश्वविद्यालय में न्यायाधीश धनंजय वाई chandrachud ने सर्वोच्च स्थान पाया था। वर्ष 1982 में न्यायाधीश धनंजय वाई chandrachud ने दिल्ली विश्वविद्यालय से विधि में स्नातक उपाधि प्राप्त की। वर्ष 1983 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय से एल एल एम की उपाधि प्राप्त की। वर्ष 1986 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय से जुडिशियल साइंस में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की थी। वर्ष 2015 में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ में एल एल डी की मानद उपाधि दी।
chandrachud ने बम्बई उच्च न्यायालय में वकील के रूप में अभ्यास किया तथा संवैधानिक कानून और सार्वजनिक कानून में विशेष रुचि ली। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2000 में Chandrachud additional solicitor general of India नियुक्त हुए। 29 मार्च 2000 को बम्बई हाई कोर्ट में अतिरिक्त जज नियुक्त हुए थे। 31 अक्टूबर 2013 को इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश पद पर आसीन हुए। बाद में 13 मई 2016 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जज बने। अब डॉक्टर न्यायमूर्ति धनंजय यशवंत chandrachud वर्तमान 2023 में भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं और 9 नवंबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत के 50वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। chandrachud 13 मई 2016 को भारत के सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त हुए। cji chandrachud ने एक बार फिर रचा नया कीर्तिमान। सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में शायद ही कोई चीफ जस्टिस हुआ है जो इतना चर्चा में रहा होगा। सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान chief justice D Y chandrachud court room में पहली बार 21 फरवरी को सुबह साढ़े ग्यारह बजे प्रयोग के लिए लाइव ट्रांसक्रिप्शन को लॉन्च किया गया था। ट्रांसक्रिप्शन सर्विस को टीयर्स द्वारा उपलब्ध कराया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा। सुप्रीम कोर्ट में होने वाली सुनवाई के लाइव ट्रांसक्रिप्शन के लिए पहली बार नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का यूज किया जाएगा। ऐसे जस्टिस को सलाम। chandrachud 13 मई 2016 को भारत के सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त हुए। अभी हम केवल उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की चल रही अदालती लड़ाई और उनका न्याय कैसे हो रहा है, ये न्यायाधीश धनंजय dy chandrachud के निमित्त मात्र से जानने लगे हैं। Please like, share and subscribe video. इस तरह के और जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए jay Bhim jay Bharat चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।